Shri Radhe Radhe दोस्तों, जय श्री कृष्ण। कैसे हो आप सब लोग? तो I hope कि अच्छे होंगे। सबसे पहले आप लोगों को नए साल की बहुत बहुत शुभकामनाएं। सुबह से कैमरा उठाने का टाइम नहीं लगा और बस साफ सफाई करी घर की, सब नहाए धोए, पूजा हुई और कुछ नए संकल्प लेने का टाइम आ गया है। छोटी छोटी खुशियाँ, छोटे छोटे संकल्प और छोटे छोटे डिसीजन हमारे जीवन में बहुत काम करते हैं दोस्तों। और हमें अपने जीवन के प्रति कुछ ना कुछ डिसीजन, कुछ ना कुछ गोल तो रखना ही होगा अपने जीवन के आगे, तभी हम आगे बढ़ेंगे। और जीवन में डिसीजन और एक लक्ष्य होना बहुत ज़रूरी है, गोल होना बहुत ज़रूरी है। जीवन जीने में फिर बहुत आनंद आता है, बहुत अच्छा लगता है। तो ये 2 किलो गाजर है और इनको मैंने ना पहले चाकू से कोर लिया है अच्छे से, धो दिए हैं बढ़िया से, और अभी करते हैं कद्दूकस।
बट कोर लिया है मतलब क्या होता है मम्मा?
कोर लिया है मतलब उनको खुरुस लिया है।
खुरुस लिया है मतलब उनका जो छिलका है उसको निकाला है।
हाँ, अब यहाँ पर आराम से बैठ के।
तो अभी मम्मा गाजर को करेंगे कद्दूकस।
और ये साल का पहला हलवा है हमारा, अभी तक मैंने बनाया नहीं था। मैंने सोचा कि चलो कोई बात नहीं, अब जब नहीं बनाया तो अब 1 जनवरी को ही बनाते हैं। तो यहाँ पर कद्दूकस कर रही हूँ मैं और परात में ये देखिए कद्दूकस हो भी गया है। और बीच की क्लिप मैंने काट दी क्योंकि आप लोगों का टाइम ज़ाया होता है ना, तो आप पूरी वीडियो नहीं देखते। तो यहाँ पर आ गई हूँ मैं किचन में और कढ़ाई चढ़ा देती हूँ गैस पे। ये एल्यूमिनियम की कढ़ाई है, इसको मुझे हटाना है। एल्यूमिनियम का बर्तन बिल्कुल नहीं रखना चाहिए घर पे, है ना। तो बस ऐसे ही रख दूंगी मैं, अभी घी में नहीं भून रही हूँ, पहले इसका पानी सोखने देती हूँ और इसको थोड़ा सा अलसने देती हूँ। तो 2 किलो गाजर है ये और ढेर सारा हलवा बन जाएगा। तो ये देखिए बस इसको ढक के रख दूंगी अब मैं किसी चीज़ से ना, या प्लेट से या थाली से। गाजर का हलवा हम सबको बहुत पसंद है और रिधिमा को तो बहुत ही ज़्यादा पसंद है। तो बस इसको थोड़ा सा मैं इस तरीके से बिठा लेती हूँ और बारीक तरफ से मैंने कद्दूकस किया। और जितने बारीक तरफ से ना कद्दूकस करो ना तो वो अच्छा होता है हलवा, है ना। अब मोटे मोटे अच्छे नहीं लगते। तो बस ये रख लिया है मैंने, गैस को मैं एकदम सिम कर लेती हूँ। इस सीज़न का ना ये पहला हलवा है, हाँ, अभी तक मैंने नहीं बनाया है, अब बनाऊंगी। और गांव में संभव हो सकेगा तो अभी गांव जाने वाले हैं ना, तो गांव में भी बनाऊंगी मैं। और फ्रेंड्स आप बताना कि आप लोगों ने क्या बनाया न्यू ईयर में और कैसे मनाया अपना न्यू ईयर।
इस साल का भी पहला हलवा है हमारा,
और इस साल का गाजर का पहला हलवा है, तो हाँ।
पहली मीठी चीज।
और साल में मैं कम से कम 3 से 4 बार तो बना ही देती हूँ गाजर का हलवा, क्योंकि बहुत टेस्टी लगता है, अच्छा लगता है। और अभी तो फरवरी तक बनाते रहेंगे, अभी जनवरी स्टार्ट हुई है तो 1-2 बार जनवरी में बनाऊंगी, मतलब कब भी बना लूंगी, ऐसा कोई फिक्स नहीं है। तो ना इस दरवाजे से मच्छर भी आते हैं, इस दरवाजे को मैं बंद कर देती हूँ, यहाँ से कुंडी मार देती हूँ।
पीछे से
अभी मैं किस चीज़ की अनबॉक्सिंग करने जा रही हूँ, डायरी मंगाई है मैंने। तो ये अमेज़न से मैंने डायरी मंगाई है और इसमें कुछ अपना डेली रूटीन लिखेंगे, कुछ अपने सपने लिखेंगे, कुछ संकल्प होंगे।
ये जो किसी भी पैकिंग के जो पटपटे होते हैं ना, इनको फोड़ने में बड़ा मजा आता है और मैं संभाल के रख देती हूँ इसको। कान्हा इतना शरारती हो गया है ना कि दूसरे कमरे में बैठ के फ़ोन चला रहा था, उस समय मुझे ध्यान नहीं आया, इसलिए मैंने यहाँ पे अपनी आवाज़ म्यूट कर दी, कॉपीराइट आ जाता। इसमें ये है कि हम I am grateful for, हाँ, और ये goals daily, week, monthly, yearly, ये गोल, ये गुड हैबिट टू अडॉप्ट, और ये बैड हैबिट टू लीव, और ये how can make tomorrow better, ये टुडे लर्निंग, ये सारी यहाँ पे लिखी हुई है।
हम किसके लिए ग्रेटफुल हैं? goals अडॉप्ट।
तो ये है मेरी डायरिया, अब मैं इनमें डेली लिखा करूँगी। ये ना फर्स्ट डे से अगर हम इनको फॉलो करेंगे ना कि आज हमें क्या करना है, कल हमने क्या किया, तो हमें वो चीज़ें याद रहती हैं। और इसमें मैं डेली लिखूंगी, बिल्कुल फॉलो करूंगी इस रूल को। अगर कुछ सोचा है ना जीवन में कुछ करने के लिए और कुछ पाने के लिए, तो भाई मेहनत तो करनी ही होगी। तो इसीलिए मैंने ये डेली प्लानर बनाए हैं, क्योंकि मेरी जो हैबिट्स है ना, कभी कभार तो मैं 4 दिन का काम एक ही दिन कर देती हूँ, और कभी कभार ये हो जाता है कि नहीं, लापरवाही हो जाती है। तो मुझे जाना पड़ रहा है अभी मार्केट, और हलवा रखा है मैंने कढ़ाई में, तो फटाफट से आ जाऊंगी। घी खत्म हो चुका है तो घी लेके आ जाऊंगी मैं फटाफट से।
और मैं गाजर ये खा लूँ गाजर
ये पैसे रख लो इसमें, हाँ ये पैसे रख लो फटाफट से।
मम्मी मम्मी मम्मा मम्मा मम्मा, एक चीज कैसे भूल गए बिस्कुट के बारे में, है ना?
तो चलिए, कान्हा आ रहा है मेरे साथ, ये देखिए, टोपी पहना दो उसको। हाँ क्या, हाँ चल चल, हाँ चलो।
बिस्कुट के बारे में भूल गए।
तो दोस्तों मैं आ चुकी हूँ मार्केट से और हाँफ रही हूँ, मेरी सांस फूल गई है। और ये क्या लेकर आई हूँ अभी दिखाती हूँ।
फ्रेंड्स।
ऑडिबन में दुकानें चल रही है, ऑडिबन में दुकानें खुली है, पूरी दुकानें नहीं खुली है दिल्ली में, और ऑडिबन में ही खुलनी चाहिए।
चॉकलेट पाई
और ये घी लाई हूँ,
ये लाई हूँ मैं काजू, ये काजू पता नहीं कितने रुपए किलो है, मुझे नहीं पता।
गाइस,
ये 250 ग्राम है,
और ये हमारे
इसमें गॉडफादर बने हुए हैं,
गॉडफादर। <laughs>
लिए चॉकलेट पाई खा ले हम अभी
गॉडफादर।
और ये अखरोट है, ये 295 की मैं घी लाई हूँ पतंजलि की, इसलिए लाई हूँ थोड़ी सी। अब 10-15 दिन में तो हम गांव जा रहे हैं और ढेर सारा घी, इससे कई लाख गुना अच्छा शुद्ध घी आ जाएगा।
खा लूँ इसे।
खा लो।
ये देखिए कितना मेरे को अच्छा लगता है।
और ये किशमिश है 100 रुपये के 250 ग्राम। और बादाम ये हैं, काजू किशमिश बादाम ख़त्म हो चुके थे, तो मैंने सोचा कि मैं फटाफट से ले ही आती हूँ। मतलब एकदम ख़त्म भी नहीं हुए थे, हैं अभी हलवे में डालने के लिए, लेकिन फिर इनकी आदत है सबकी खाने की, है ना। आजकल ठंडियों में ही खाई जाती है ये चीज़ें, गर्मियों में तो बहुत ज़्यादा गर्म होती हैं। तो पता नहीं बाबू घर पे थी और मैं और कान्हा गए थे, अभी देखते हैं हलवे का क्या हाल हो रखा है। पानी सारा सोख चुका है और गाजर ये देखिए नीचे बैठ चुकी है। और अब मैं डालूंगी इसमें दूध। तो पहले इसको अच्छे से इस तरीके से खरल देती हूँ।
और जो मेरी आदत है ना, कभी कभार मैं बहुत ज़्यादा लापरवाही कर देती हूँ छोटी सी छोटी चीज़ में, तो सबसे पहले मैं इनको डिब्बों में भर के रख दूँगी, नहीं तो ख़राब हो जाएंगे ये बहुत जल्दी। और अब हलवे में डालने के लिए भी निकाल देती हूँ, ढेर सारे डालती हूँ। ड्राई फ्रूट अच्छे लगते हैं ना गाजर के हलवे में, और किशमिश फूली फूली अच्छी लगती है, तो काट भी लिए हैं मैंने यहाँ पर। और अब मैं इनको डाल देती हूँ कढ़ाई में। तो ये गए हमारे ड्राई फ्रूट। और अभी मैं इलायची थोड़ी देर बाद में डालूँगी। तो दूध भी यहाँ पर गर्म हो चुका था, गर्म दूध ही डालते हैं हलवे में, है ना। कच्चा दूध अच्छा नहीं लगता, फिर उसमें हलवे में जाके वो अजीब अजीब सा हो जाता है, कच्चा ही हो जाता है फिर। तो ये दूध गया हलवे में, और अब इसको मैं थोड़ा सा पहले इस तरीके से मिला लूँगी। और अभी थोड़ी सी और ज़्यादा ज़रूरत लग रही है मुझे कि थोड़ी सी, ये देखिए थोड़ा सा मैंने और ऐड कर दिया है। अब इसको सोखने दूँगी अच्छे से बढ़िया से। और चीनी भी ऐड कर दी है, चीनी ज़्यादा नहीं डालते हम, एकदम मीठा भी अच्छा नहीं लगता। ये गई इलायची भी हलवे में। और अभी इसको अच्छे से पकने देते हैं। जब दूध सोखेगा तब इसमें घी डालेंगे। और ये देखिए यहाँ पर थोड़ी देर बाद मैं फिर से चला रही हूँ और इसको फिर से सोखने देते हैं। तब तक पूजा कर लूँगी मैं। यहाँ पर हनुमान चालीसा पढ़ लेते हैं। और कान्हा भी आ चुका है, बाबू भी आ चुकी है, फ़ोन पकड़ा है बाबू ने। ये कान्हा बहुत सटर पटर करता रहता है, मुझे चीज़ें एग्जैक्ट वहाँ पे नहीं मिलती है जहाँ पर मेरी रखी होती है। और ये देखिए आ गया है कान्हा सबसे पहले पूजा करने के लिए। बहुत सटर पटर करता रहता है कान्हा, चीज़ों को इधर से उधर, उधर से इधर रखा रहता है।
जय हनुमान ज्ञान गुण सागर, जय कपीस तिनु लोक उजागर। रामदूत अतुलित बलधामा, अंजनी पुत्र पवन सुत नामा। महावीर विक्रम बजरंगे, कुमति निवार सुमति के संगे।
हनुमान चालीसा और आरती पढ़ने के बाद जब भी हम पूजा करते हैं ना, तो पूजा के बाद हम कपूर ज़रूर जलाते हैं शाम के टाइम पे, भले सुबह जलाए ना जलाएं, सूर्योदय के टाइम पे चल जाता है, कोई बात नहीं। लेकिन सारे दिन भर की जो निगेटिविटी होती है ना, वो घर से चली जाती है। कपूर जला के बहुत अच्छा रहता है, जलाना चाहिए। और ईश्वर की अनुभूति होती है, फिर अच्छा लगता है जब कपूर की खुशबू पूरे घर में फैली हो। तो घर के सारे कोनों में इस तरीके से ऐसे करना चाहिए और सबको करना चाहिए ये, और बहुत से लोगों को पता भी होगा। तो मैं यहाँ पर कोई अंधविश्वास नहीं फैला रही हूँ, ये हमारी प्रवृत्ति है, हमारी संस्कृति है और हम लोग मानते हैं, हम सनातन धर्म में, है ना। तो बस इस तरीके से मैं हर रोज़ को कभी कभार भूल जाती हूँ, बहुत लापरवाही करती हूँ, लेकिन साल का पहला दिन है तो अब पूरे साल मैं यही फॉलो करूँगी, कोशिश करने की कोशिश करूँगी, मतलब फॉलो करने की। तो बस पूजा हो चुकी है और अभी गाजर का हलवा देखते हैं <laughs> कैसा हो रखा है। तो ये देखिए कान्हा बाद में ये सब करेगा, ज़रूर करेगा। और बहुत कुछ अभी कान्हा ने यहाँ पर जलाना था, वो तो दीदी ने रोक दिया होगा ना। ये देखिए और अभी थोड़ा सा घी डाल देते हैं गाजर के हलवे में, पूजा हो चुकी है। तो बस इस तरीके से ये देखिए सारा दूध सोख चुका है ना। तो अभी इसको मैं दूसरी कढ़ाई में भी छौंका, जैसे छौंका लगाते हैं ना उस तरीके से करती, लेकिन कोई ज़रूरत नहीं है। अभी मैं किस तरीके से ये देखिए कटोरी में डाल देती हूँ थोड़ा सा घी, और घी को इसमें ही पका दूंगी। कटोरी थोड़ी काली भी हो जाएगी। तो ये घी मैं जो अभी लाई थी थोड़ी देर पहले, बस 2 चम्मच डालूंगी, ज़्यादा नहीं डालूंगी, नहीं तो अजीब सा हो जाता है फिर, है ना, ज़्यादा घी डाल के भी। तो घी गल चुका है यहाँ पर, और अच्छे से मैं हलवे में कटोरी से ही डाल दूंगी, ये देखिए। और इसको 5 से 7 मिनट अभी और रहने दूंगी, थोड़ा सा घी कच्चा कच्चा सा ना रह जाए, बस इसको 5 से 7 मिनट रहने दूंगी।
अभी मैं सब्जी में बना रही हूँ सूखी सब्जी, क्योंकि मीठा खा के ना अजीब सा हो जाता है। अभी गाजर का हलवा भी खाएंगे हम, वैसे पहले खाना खाएंगे। तो मैं काट रही हूँ आज प्याज के पत्ते, बस इसकी भुज्जी बनाऊंगी, बहुत अच्छी और टेस्टी होती है। और रोटी बना रही हूँ, बाकी ज़्यादा झेन झपेड़ा नहीं कर रही हूँ।
आजकल सर्दियों में ना हम इस प्याज की पत्ती को बहुत ज़्यादा खाते हैं, जैसे दाल चावल भी बनता है तो उस दिन भी बनाते हैं, अच्छा लगता है हरी सब्जी और भुज्जी टाइप का ना, सूखी सूखी सी। और अभी इसके पापा का फ़ोन आया कि हरी प्याज के पत्ते की सब्जी बनाओ, तो चलो मैंने कहा मैं बना देती हूँ। और इसके साथ दाल बनाना चाह रही थी, लेकिन उन्होंने दाल के लिए मना कर दिया। तो हलवा भी है, बच्चे गुड़पट्टी वगैरह ये सब खा रहे हैं, पता नहीं क्या क्या खा रहे हैं। तो यहाँ पर हलवा बन चुका है। तो सबसे पहले जाएगा भगवान जी के भोग के लिए, क्योंकि साल का पहला हलवा बनाया है मैंने इस साल का। तो चलिए फ्रेंड्स, उसके बाद ना मेरे फ़ोन की जो स्टोरेज है वो फुल भर गई थी, और मैं इस वीडियो का एंड यहीं पर कर देती हूँ और मिलती हूँ आप लोगों को नेक्स्ट वीडियो में। और हाँ, अगर आप लोगों को आज की वीडियो अच्छी लगी हो तो please like share and subscribe ज़रूर करना। और मिलते हैं कल एक और अच्छी नई वीडियो के साथ फ्रेंड्स। तब तक के लिए राधे राधे, जय श्री कृष्ण। और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। आप लोगों से मैं बहुत बड़ी रिक्वेस्ट कर रही हूँ, और आप लोगों के साथ के बिना कुछ भी नहीं है, जब तक आप लोगों का साथ मुझे नहीं मिलेगा। तो चलिए अभी मैं वीडियो का एंड कर देती हूँ यहाँ पर, और मिलती हूँ आप लोगों को एक बार फिर से। राधे राधे, जय श्री कृष्ण।